हलो बच्चों केसे हैं आप सब असा करता हूँ स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे स्वागत है आपका आपके अपने चैनल राठोड क्लासेज में तो यह हमारे चैनल का सिर्फ दूसरा वीडियो है इस चैनल की सुरुवाती है तो पहला वीडियो जब आपने देखा होगा तो आसा करता हूँ आपको पसंद आया होगा कि वो वीडियो अच्छा बनाओगा पहली पहली कोशिस हैं तो इसको लाइक और सब्सक्राइब करने की कोशिस करें अगर पसंद आता है तो नहीं आता है तो कोई बात नहीं चलो आगे चलते हैं जैसा कि आप सब जानते हैं जिन्होंने वीडियो देखा होगा पहला उसके अंदर हमने परिमेई संख्या की परिवासा पड़ी थी परिमेई संख्या के उधारन देखे थे परिमेई संख्या कैसी होती हैं उनके सब के उधारन देखे थे उसके बाद हमने पूर्ण संख्या की परिवासा और उसके उदारन देखेते और सबसे अंत में हमने प्राकरती किया प्राकरत संख्या की परिवासा और उसके उदारन देखेते और समझेते आसा करता हूँ वो वीडियो आपको पसंद आया होगा और उसके अंदर जो ये चार टोपिक मेंने समझाए हैं वो आपको समझ में आ गए होंगे तो आज के इस वीडियो में हम इसी के अगले चरण में परिमेह संख्या के गुणदर्मों के बारे में अध्यान करेंगे इसके बारे में अध्यान करेंगे परिमेह संख्याओं के गुणदर्मों के बारे में अध्यान करेंगे परिमेह संख्याओं के जो कुछ मुख्य गुणदर्म है वो आपकी पुस्तक में दिये हैं है जैसा कि पहला है संपर दूसरा है क्र provocative मेत का गुंडर्म तीसरा है शचाह तब अ ऑज humans तो in तीन कुंड़मों में से हम आज सिर्फ पहले nostrum यानी कि संवरत कुंडर्म के बारे में ही अध्यान करेंगे की औक कौन सी संक्या यह जो चार संक्या हमने पहले पड़ी थी पहले वाले वीडियो में उन चारो संक्याओं में से कौन कौन सी संक्याएं इस समरत गुंधर्म का किस किस संक्या के अंतरगत पालन करती हैं और किस किस संक्या के अंतरगत पालन नहीं करती हैं अब गणित की मांते होंगे चार संक्रिया है Jae Yook Online या भद भी भोलते हैं जांट हैं ऑर उसके बाद Aí शोता है ढाग यानिकि जोब व्योक्ले लाइन और छार संक्रिया हैं तो इन चार संख्रियां के अंतरगत परिमेई संक्याय, पून संक्याय, पूनांग संक्याय, और प्रकर्थिक संक्याय, क्या ये समर्द गुनेदर्म का पालन करती हैं या नहीं करती हैं, इसके हम विस्तार से चर्चा करेंगे, उधारन भी लेंगे, उधारन से समझेंगे, ठीक है, तो चलते हैं आगे, चलो सर्व पर्थम अपन पूर्ण संख्याओं के बारे में चर्चा करते हैं तो पूर्ण संख्या के अंतरगत भी यानि कि जो पूर्ण संख्या है वो सबसे पहले क्या योग के अंतरगत सम्रित है या नहीं है यानि कि योग के अंतरकति ये सम्रिद गुनतरम का पालन करती है या नहीं करती है इसके बारे में हम अध्यान करते हैं जैसा कि आप देख पा रहे होंगे एक मिनिट जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि 0 एक पून संक्या है वेसे ही 5 भी एक पून संक्या है लेकिन जब इनको जोडते हैं 0 और 5 को जोडते हैं तो इनका उत्तर हमें 5 प्राप्त होता है जो कि एक पून संक्या है यानि कि पून संक्या को पून संक्या में जोडने पर हमें पून संक्या ही प्राप्त होती है और इससे इसका दूसरा उधारन है कि चार एक पून संक्या है और साथ भी एक पून संक्या है और जब इनको हम जोडते हैं तो हमें उत्तर 11 प्राप्त होता है कितना प्राप्त होता है 11 प्राप्त होता है जो कि एक पूर्ण संक्या है अर्थात पूर्ण संक्या को पूर्ण संक्या में जोड रहे हैं तो हमें वापिस पूर्ण संक्या ही प्राप्त हो रही है इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो पूर्ण संक्या है वो योग के अंतरगत सम्रित होती है अब व्योकलन या बाकी के अंतरगत भी पूर्ण संक्या समरत होती है या नहीं होती है इसका उदर हम देखते हैं जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि पांच एक पूर्ण संक्या है साथ भी एक पूर्ण संक्या जब साथ में से पांच को गटाते हैं तो हमें दो प्राप्त होते हैं लेकिन जब पांच में से सा पूर्ण संक्या प्राप्त नहीं होती है जरूर ही नहीं है कि हमें पूर्ण संक्या ही प्राप्त हो ठीक है न इसका मतलब क्या हुआ कि यह जो परिमेश संक्या है यह व्यवकलन के अंतरगत सम्रत नहीं होती है आगे चलते हैं तीसरी संक्रिया है गुनन तो क्या पून संक्रिया है गुनन के इंतर के समर्थ होती है इसका भी अपन उदार्ण देख लेते हैं जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि 0 एक पून संक्रिया है वेसे ही 3 भी एक पून संक्रिया है और जब 0 और 3 को गुना करते हैं तो हमें उत्तर 0 प्राफ्ट होता है ये तो आप सब को पता ही होगा कि 0 से जब किसी भी संक्या को गुना करते हैं तो उत्तर हमें 0 प्राफ्ट होता है तो 0 भी एक क्या है? पून संक्या है क्योंकि हमने पिछले वीडियो में पड़ा था, कि जो पून सेंग्या हैं, वो zero से ही शुरू होती है, झो zero जो है, वो सबसे छोटी पून सेंग्या है, एक इसका दूसरा अधानने भी देख लेते हैं, कि 3, ये भी एक पून सेंग्या हैं, और साथ भी एक पूंड संक्या है और तीन और साथ को जब गुणा करते हैं तो हमें कितने प्राप्त होते हैं 21 प्राप्त होते हैं कितने प्राप्त होते हैं 21 प्राप्त होते हैं जो कि एक पूंड संक्या है अर्थात जो पूंड संक्या है वो गुणन के अंतरगत भी सम्रत होती हैं तीसरी संक्रिया है भाग भाग के अंतर के देखते हैं अपन के पांच एक पूर्ण संक्या है और आठ भी एक पूर्ण संक्या है लेकिन क्या पांच में हम आठ का भाग लगाते हैं तो हमें पूर्ण संक्या प्राप्त होती हैं नहीं होती है जब पांच में आठ का भाग लगाते हैं तो हमें पांच यही प्राप्त हो को ठीक है न Bay okay इसका मतलब क्या हुआ कि जो पूण संक्या हैं वह भाग के अंतरगत सम्रत नहीं होती है अब हमने यह तो जान लिया है कि पूण संक्यां जो है वह सिरे योग के इंतरगत सम्रित होती है व्यवकलन के इंतरगत सम्रित नहीं होती है गुणन के इंतरगत सम्रित होती है और भाग के इंतरगत सम्रित नहीं होती है यह आप लोगों ने अच्छी तरह से समझ लिया होगा यह मेरी आपसे असा है ठीक है अब आगे चलते हैं चलो बात कर लेते हैं दूसरी संख्या पूर्णांग के बारे में क्या पूर्णांग संख्या जो होती है वो योग, व्यवकलन, गुणन और भाग के अंतरगत सम्रित है या नहीं है सबसे पहले सबसे पहले देखते हैं कि क्या पूर्णांग सिंख्य योग के इंतर के सम्रित है या नहीं है जैसा कि आप उधारन देख पा रहे होंगे कि माइनस छे एक पूर्णांग सिंख्या है क्योंकि पूर्णांग सिंख्य रिनात्मक भी होती है और धनात्मक भी होती है पांच भी एक पूर्णांग सिंख्या है जब माइनस चे और पांच को जोडते हैं तो उत्तर हमें माइनस एक प्राप्त होता है यानि कि पूर्णांग सिंख्या को जोडने पर पूर्णांग सिंक्या को पूर्णांग सिंक्या से जोडने पर हमें उत्तर भी पूर्णांग सिंक्या ही प्राप्त होता है दूसरा उदारन देखते हैं कि मैनस 7 एक पूर्णांग सिंक्या है मैनस 5 भी एक पूर्णांग सिंक्या है जब इनको जोडते हैं तो हमें उत्तर माइनस बारा प्राप्त होते हैं जो कि एक पूर्णांग संक्या है वेसे ही तीसरा उधारन देखते हैं कि आठ एक पूर्णांग संक्या है पांच भी एक पूर्णांग संक्या जब इनको जोडते हैं तो 8 और 5 उत्तर हमें 13 प्राप्त होते हैं ये भी एक पूर्णांग संक्या को जब पूर्णांग संक्या से जोड़ा जाता है तो उत्तर हमें पूर्णांग संक्या ही प्राप्त होता है इसका अर्थ क्या हुआ कि जो पूर्णांग संक्या हैं वो पांच भी एक पुर्णांग संख्या है लेकिन जब साथ में से अपन पांच को गटाते हैं तो हमें उत्तर दो प्राप्त होते हैं जो कि एक पुर्णांग संख्या है तो कि हम जानते हैं कि पुर्णांग संख्या है धनत्मक भी होती है और प्रेनत्मक भी होती है वापिस अपन दूसरा उधरन देखते हैं कि इसको अगर उल्टा करते हैं पांच में से साथ को गटाते हैं तो उत्तर हमें माइनस दो प्राफ्त होते हैं जो कि वो भी एक क्या है मुणांग सेंग्या है तीसरा उधरन देखते हैं कि माइनस 6 में से जब 8 गटाते हैं तो हमें उत्तर माइनस 14 प्राफ्ट होता है ये भी एक पूर्णांग सहीं क्या है वेसे ही माइनस 6 में से माइनस 8 को गटाते हैं तो उत्तर हमें 2 प्राफ्ट होता है क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाता है तो उत्तर 2 प्राफ्ट होता है ये भी एक पूर्णांग संक्या है वैसे जब 8 में से माइनस 6 को गटाते हैं तो उत्तर कितना प्राप्त होगा 14 प्राप्त होगा वो भी एक पूर्णांग संक्या है तो ये जो पहाजुदान देखे हमने इन से हमें ये पता पड़ता है कि जब पूर्णांग संक्या में से किसी पूर्णांग संक्या को गटाते हैं तो भी हमें उत्तर क्या प्राप्त होता है पूर्णांग संक्या ही प्राप्त होता है इसका अर्थ ये हुआ कि जो पूर्णांग संक्या है वो व्योकलन के अंतरगत सम्रत होती है तीसरी संक्रिया है गुनन इसके अंदर हम देखते हैं कि जैसे कि पहला ही उदारण है इसका कि 5 एक पुर्णांग संक्या है आट भी एक पुर्णांग संक्या है और जब इनको गुना करते हैं तो हमें 40 प्राप्त होते हैं ये भी क्या है एक पुर्णांग संक्या है दूसरा माइनस पाँच पूर्णांग संक्या है और माइनस आठ भी पूर्णांग संक्या है और जब इनको गुणा करते हैं तो हमें प्लस के 40 प्राप्त होते हैं ये भी क्या है एक पूर्णांग संक्या अर्थात पूर्णांग संक्या जो होती है वो गुणन के अंतरगत भी समरत है तीसर चोती संक्रिया है भाग भाग के अंतरगत हम देखते हैं एक ही उदारन ले लेते हैं कि पांच एक पुर्णांग संक्या है आठ भी एक पुर्णांग संक्या है जब पांच में हम आठ का भाग लगाते हैं तो हमें 5 बटेवे 8 प्राप्त हो रहा है जो कि एक पूर्णाग सिंक्या नहीं है ये एक परिमे सिंक्या इसका अर्थ क्या हुआ इसका अर्थ यह हुआ कि जब पूर्णांग सिंक्या में अपन पूर्णांग सिंक्या का भाग लगाते हैं तो हमेशा हमें पूर्णांग सिंक्या प्राप्त यह जरूरी नहीं है कभी पूर्णांग सिंक्या प्राप्त हो भी सकती है और कभी नहीं भी हो सकती है इसका मतलब यह हुआ कि जो पुर्णांग सिंक्या हैं वो भाग के अंतरगत सम्रत नहीं है तो अब आप लोगों ने ये समझी लिया होगा कि जो पुर्णांग सिंक्या हैं वो योग के अंतरगत सम्रत होती है व्याउकलन के अंतरगत भी सम्रत होती है गुणन के अंतरगत भी सम्रत होती है लेकिन भाग के अंतरगत सम्रत नहीं होती है अब हम तीसरी प्रकार की जो संक्या है परिमेट संक्या है उसके बारे में हम अध्यान करेंगे कि क्या ये योग, प्योकलन, गुणन और भाग के अंतरगत सम्रिद गुण दर्म का पालन करती है या नहीं करती है जैसा कि आप यह जो उपर लाइने लिखी हुए इनके उपर नहीं जाई है अपन सिधा ही उधारण पर आ जाते हैं जैसे कि पहला ही उधारण है कि 3 बटे वे 8 एक पुर्णांग सेंक इस्वरी जो कि एक परिमेश संक्या है क्योंकि परिमेश संक्या माइनस में भी हो सकती है और प्लस में भी हो सकती है यानि कि रिनात्मक भी हो सकती है और दनात्मक भी हो सकती है तो जब हम परिमेश संक्या को दूसरी परिमेश संक्या से जोड रहे हैं तो हमें उत्तर क्या प्राप्त हो रहा है परिमेशन क्या ही प्राप्त हो रही है वेसे ही दूसरा उदान देखते हैं कि माइनस 3 बटा 8 एक परिमेशन क्या है और माइनस 4 बटा 5 भी एक परिमेशन क्या है जब इनको जोड़ते हैं तो हमें माइनस के 47 बटा 40 उत्तर प्राप्त हो रहे हैं जो कि क्या है एक परिमेई सहीं क्या है वेसे ही अगर हम जो तीसरा उदारण है इसको हल करते हैं तीसरा उदारण जो है अगर अपन इसको हल करते हैं तो देखते हैं पहले इसकी जो सहिंख्या है परिमेई सहिंख्या है चार बटेव साथ और दूसरी सहिंख्या है छे बटा ग्यारा अगर इसको हम खल करते हैं तो इनके जो हर है 7 और 11 उनका ले से 77 आता है अगर 7 का बाग 77 में लगाते हैं तो 11 बार जाता है और 11 को 4 से गुना करते हैं तो 44 पराप्त होते हैं वेसे आगे प्लस का निसान है तो उसके बाद में 11 का बाग 77 में लगाते हैं तो 7 बार जाता है और 7 को 6 से गुणा करते हैं तो हमें 42 प्राप्त होते हैं और जब 44 और 42 को जोड़ते हैं तो हमें 86 प्राप्त होते हैं और नीचे 77 यानि कि जब 4 बटा 7 और 6 बटा 11 को हम तो हमें 86 बटा सततर प्राप्त होते हैं जो कि एक परिमेश संक्या है इसका मतलब यह हुआ कि परिमेश संक्या योग के अंतरगत समर्द गुंधर्म का पालन करती है अब हम देखते हैं कि क्या परिमेश संक्या अव्योकलन के अंतरगत भी समर्द गुंधर्म का पालन करती है या नहीं करती है जैसा कि आप पहला ही उदारण देख पा रहे होंगे कि माइनस 5 बटा 7 एक परिमेशंग के है वेसे ही 2 बटे वे 3 भी एक परिमेशंग के है लेकिन जब माइनस 5 बटा 7 में से 2 बटा 3 को घटड़ते हैं तो हमें उत्तर क्या प्राप्त होता है माइनस के 29 बटा 21 प्राप्त होता है जो कि एक परिमेशन क्या है दूसरा उदारन लेते हैं कि 5 बटा 8 एक परिमेशन क्या है और 4 बटा 5 भी एक परिमेशन क्या है जब 5 बटा 8 में से 4 बटा 5 को घटाते हैं तो हमें 25 माइनस 32 बटा 40 यानि कि माइनस के एक मिनिट हमें माइनस के 7 बटा 40 पराप्त होते हैं जो की एक परिमेश हैं क्या है वैसे ही जो इसका तीसरा उधारण है तीसरा उधारण है 3 बटा 7 3 बटा 7 ये एक परिमेश हैं क्या है और माइनस 8 बटा 5 ये भी एक परिमेश है जब 3 बटा 7 और माइनस 8 बटा 5 इनका जब वियुकलन करते हैं यानि कि 3 बटा 5 में से माइनस 8 बटा 5 को गटाते हैं तो इसको हल आम नीचे कर देते हैं कि 3 बटा 7 अब ये कोष्टक के अंदर और बाहर दोनो तरफ माइनस हैं तो माइनस माइनस गुणा होके प्लस हो जाते हैं इसलिए जब कोष्टक खोलते हैं तो प्लस लगेगा और प्लस के 8 बटे 5 हो जाएगा अब 7 और 5 का लेसे 35 होता है 7 का बाग 35 में 5 बार जाता है और 5 को 3 से गुणा करते हैं तो हमें 15 प्राप्त होते हैं प्लस, फिर पाँच का बाग 35 में 7 दा चाता है और 7 को 8 से गुणा करते हैं तो 586 प्राप्त होते हैं। जब अपन इसको जोडते हैं 15 और च्पन को जोडते हैं तो हमने 70 प्राप्त होते हैं तो नीचे 35 है यक्या है? यह भी एक परिमेस प्रिमेरिसंक्या है वह व्योखलन के अंतरगत भी सम्रिद गुनतर्म का पालन करती है अब हम तीसरी संक्रिया के बारे में देखते हैं कि क्या उस संक्रिया के अंतरगत परिमेरिसंक्या समरित गुणदर्ण का पर्ण करती है या नहीं करती है तीसरी संक्रिया कौन सी थी गुणन तीसरी संक्रिया के अंदर के देखते हैं जो कि गुणन है इसका पहला उदान देखते है जब इनको हम घुना करते है तो हमें उत्तर कितना प्राप्त होता है माइनस के 8 बटा 15 ये भी क्या है एक परिमेशंग क्या इसका दूसरा उधरन देखते हैं कि 3 बटा 7 एक परिमेशंग क्या है 2 बटा 5 भी एक परिमेशंग क्या है जब इनको गुणा करते हैं तो हमें 6 बटा 35 प्राप्त होता है जो कि एक परिमेशंग क्या है वेसे ही एक तीसरा उदरण देखते हैं कि माइनस 4 बटा 5 ये एक परिमेश संक्या है और माइनस 6 बटा 11 ये भी एक परिमेश संक्या है इसको हल करने का काम में आपको सौंपता हूँ ये आपको करना है ठीक है वेसे तो मैं बता देता हूँ आप लगों को जब परिमेश संक्या से किसी दूसरी परिमेश संक्या को गुणा किया जता है तो हमेशा हमें परिमेश संक्या ये प्राप्त होती है अर्थात परिमेश संक्या हैं गुणन के अंतरगत सम्रित गुण धर्म का पालन करती है लेकि पी को हल करना है और कमेंट बॉक्स में आपको बताना है कि इसका उत्तर के से आया और कितना आया अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं जो अंतिम चोती संक्रिया है भाग उसके अंतरगत परिमेशंक्याएं सम्रिद गुनदर्म का पालना करती है या नहीं करती है तो इसका पहला उदारण है जिसके अंदर हम देखते हैं कि माइनस पांच बटा तीन एक परिमेशंक्या है और दो बटा पांच भी एक परिमेशंक्याएं लेकिन जब माइनस पांच बटा तीन में दो बटा पांच का बाग लगाते हैं तो हमें उत्तर कितना प्राप्त होता है माइनस के पत्चीस अच्छे क्या है एक परी में सेंग क्या है वेसे ही जब दो बटा साथ में हम मांज बटा तीन का भाग लगाते हैं तो क्या उत्तर में हमें कि परीमेशन क्या प्राप्त होती हैं यह हम यहाँ पर हल करके देख लेते हैं यह में कि यह मैं आपको यहाँ पर हल करके बता देता हूं कि दो बटा साथ और यह जो भाजक का चिन है इसको अपन गुणा के चिन में बदल देते हैं और आगे वाली जो संख्या है वो उल्टी हो जाती है अब इसका गुणनद पल ग्याद करते हैं दो तिया छे और नीचे साथ पंजो पेतिस कितने प्राप्त हुए छे बटा पेतिस यह भी क्या है एक परिमेशन क्या है वेसे ही इसके आगे वाला जो उदारण है यह मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ कि इसे आप अपनी कोपी में हल करके देख सकते हैं और कमेंट बॉक्स में उत्तर मुझे बता सकते हैं ठीक है तो आज हमने पढ़ लिया है कि पूर्ण संक्यां योग व्योकलन कुणन भाग के अंतरगत कि इन में से किन किन के अंतरगत समर्द गुनदार्म का पालन करती हैं या नहीं करती हैं उसके बाद में हमने पूर्णांग संक्या के बारे में पढ़ा और उसके बाद में हमने परिमेशन के बारे में पढ़ा सोरी बच्चों मैं आपको चोती संक्रिया है उसके अंतरगत परिमेशन क्या समर्थ होती है या नहीं होती है उसको पूरा बताना भूल गया था तो मैं अब बता देता हूँ इसको हम एक उधारन लेकर समझ लेते हैं कि 5 एक परिमेशन क्या है विसे ही 0 भी एक परिमेशन क्या है लेकिन जब हम 5 में 0 का भाग लगाते हैं तो हमें 5 बटा जीरो पराप्त होते है और अगर इसको खल करते हैं तो इसका उत्तर अनन्द आता है यानि कि 5 बटा जीरो एक परिमेशन क्या नहीं है यानि कि हर बार ऐसा जरूरी नहीं है कि किसी परिमेशन क्या में दूसरी परिमेशन क्या का हम भाग दें और हमें उसका जो उत्तर है वो परिमेशन क्या ही प्राप्त हो जब किसी परिमेशन क्या में हम 0 यानि कि जो एक प परीमे संक्या नहीं है, इस हिसाब से जो इस हिसाब से जो परीमे संक्या हैं, वो पाग के अंतरगत, पाग के अंतरगत सम्रित नहीं होती है, ठीक है न, अब यह आपके समझ में आ गया होगा, इस हिसाब से अगर आप चारो संक्याओं में देखते हैं, तो परीमे संक्या योग के अंतरगत सम्रित होती हैं, वेवकलन के अंतरगत भी सम्रित होती हैं, और गुणन के अंतरगत भी सम्रित होती हैं, लेकिन भाग के अंतर झाल